आज मैंने क्लास निली और मैंने कल भी क्लास निली तो मुझे यह लग रहा था कि एक दो दिन से आप लोग वेट कर रहे होंगे यार मैं क्लास क्यों नहीं ले रहे हैं तो I don't know पता नहीं भई अब आपको मैं शकल से तो भले चंगे दिख रहे हो पर शकल से भली चंगी मतला ऐसे लग रहा है जैसे पढ़ाने का मनी नहीं कर रहा आप बोड के सामने खड़े हो तैसे लगता है यार मत पढ़ा हो कुछ भी पता नहीं मतला ऐसा लग रहा है एक दो दिन से तो that's why मैं क्लास नहीं ले पारी hope so मैं कल क्लास जुरूर लूँगी तो मुझे लगा आप लोग क्लास का वेट करते होंगे तो मैं एक बार आपसे हाई हेलो करके बात ही कर लेती हूँ पता नहीं मतलब खड़े होके पढ़ाने का मन नहीं कर रहा है ऐसे हिम्मत सी नहीं हो रही fever भी नहीं लग रहा मतलब ऐसे fever है भी नहीं और अंदर से लग रहा है कि fever है I don't know मतलब पता नहीं क्या गर्मी है क्या है मुझे नहीं पता ग्लास पका सो परसंट अच्छा कल तो संडे है ना तो आज हम संडे के नाम की चिट्चेट आज कर लेते हैं यह संडे चिट्चेट होगी ठोड़ा मन फ्रेश हो जाएगा मेरा और कल हम पढ़ेंगे जरूर ठीक है मतलब मैं शेकल से ठीक दिखती होंगी फर इंटर्नली आयम नॉट फील वैल आई डोंट नो और कोई रीजन नहीं लग रहा मतलब कोई यह भी नहीं लग रहा में बिमार क्यों है साब नहीं बेकार सा लग रहा मैं अच्छा नहीं लग रहा कुछ भी पढ़ाने का तो बिल यूटूब पर पढ़ा लेते हैं वह एप का भी सर्वर कल अपडेट हुआ था तो इस वाज़े से एप पे कल क्लास नहीं थी बस कल वहां क्लास नहीं ली तो पुरा मतलब एक सिनेरियो सा चेंज हो गया पता नहीं क्लास ली नहीं जारी कल जरूर लोंगी कल बेशक संड़ जोगी फिर कल हम बात नहीं करेंगे जो संड़े चिट्रेट होता वो कल दुबारा नहीं करेंगे और आज करेंगे ठीक है हां हां घूमके भी आएंगी अरे पता आज करना लाइफ है जहन्डसी वाली टाइप हो रहती हैं कभी-कभी मैं पढ़ते तो हम रोज हैं कभी बात मैं चुछी मेरे बच्छों के स्कूल के में 4 चक्कर लगाने पढ़ते हैं एक बार सुबह एक को छोड़के आती हूं फिर एक को छोड़के आती हूं ऑलब ऐसा है शेडियूल सा हो गया है एक दो दिन में सारा सिस्टम रिलेक्स हो जाएगा छूटिया हो जाएंगी इनके तो फिर मुझे लगा यार वेट कर रहों कि बताने के लिए बट आपका कोई कोश्चन है तो पूछ लो कल सर्फ बात करेंगे हाँ सब मुझे सुपर एनर्जी कहते हैं इसलिए शायद नजर लगी मुझे सब कहते हैं मैं आपका इतना स्टैमिना कैसे है सुबर वरकाउट फिर बच्चों के चकर फिर घर का काम फिर एप पे क्लास फिर यूट्यूब पे क्लास फिर काम फिर क्लास तो वह आप लोग जो मुझे सुपर एनर्जी पावर हाउस बोलते हो ना वह नजर लगी मेरको नज सब्सक्राइब कर दो कि अच्छा प्रभा अभी नहीं है बच्चे फिजिक्स का कोई अब मैं आप लोग कोशन मतला 5-10 मिनिट आप लोग को से बात कर लेती हूं मुझे अच्छा फील होगा ठीक है और अच्छा फील होगा और फिर कल पढ़ेंगे कोई कोशन पूछ लोग कि अच्छा है कि अरे मजाग करी हूं यह से कोई नजर नजर ने पदान तब्यत सी ठीक नहीं लग रही है ऐसा लग रहा है अंदर से बोड़ी गरम है भार से मतला फीवर थर्मामीटर में नहीं है कोई नहीं कविता यह अनर्जी कल वापस आने वाली और कल आप लोगो को अच्छी वाली क्लास मिलेगी हर्याना पुलिस का रजल्ट मंगवा लें किस चीज के लिए भाई मेरा बस चले तो मैं तो तुम्हें लेक्चर लगवा दूं पता नहीं सरकार कर क्या रही है क्या हो होगा भगवानी जाने कि कविता यादव एसरेट की वैलिटी साथ साल है मैं कई बार बता चुकी हूं बच्छे साथ साल है कि पैस सीरीज आपको नेक्स एक्चुली जो टाइप राइटर का काम कर रहे था वह बंदा बीच में ड्रोप कर गया टैस सीरीज पे काम चल रहा तो देखते हैं कोई और ढूंती जो टैस सीरीज ट्राइप करते हूं जैश महाकाल आप 2023 की बात कर रहे हूं भरती 2022 में आ जाएंगी भाई शंकर आपका क्या कोशन है मैं एक बर वन बाई वन कॉंटिन्यू देखती हूं मैं मार्याना टीजिट इंग्लिश की वकेंसी का बताओ प्लीज स्टडी जर्नी विद यू मैंने ना पूरी एक प्रोपर वडियो बनाई हैं अबाउट हर्याना जोल वकेंसी प्लीज यू कन को वीड़ेट वेकेंसी अभी निवाब्र में तु कहा रहे हैं अंग्लिश की नहीं होगी बत देखते हैं लेकिन कब होगी वर्ट फिलाल तो कहा रहे हैं पुराने वाला रजस्ट देंगे तो मैं कोई भी आप लोगों को जूठा गाइड नी करूंगी भाई मुझे नहीं पता इंग्लिश की होगी या नहीं होगी सरकार ने पुरा घुमा रखा इंग्लिश की वेकेंसी को बाकी बोल रहे हैं प्यार्टी की होगी जेबीटी की होगी बट इंग्लिश की घुमा रखे इन्होंने हैं आप्सुलूटली फाइन ही त्राम जी कि आरे संडे को आती थी चिट चैट लेकिन अब मैं पढ़ानी रही न मैंने कल क्लास नहीं ली न तो मुझे इंटर्नल जिस दिन मैं यूट्यूब पे क्लास नहीं लेती न मुझे अंदर से लगता है कि मतास तो मेरे दिन की कोई आ मेरे को ऐसा दिन खराब सा लगता है जिस दिन में यूट्यूब पे क्लास नहीं लूँ चैट 15 मिनट की लूँ तो मुझे लगा है मेरे दिन की तो कोई आउट्पुट नहीं नहीं निकली बच्चे वेट कर रहे होंगे मैंने आप पे भी क्लास नहीं ली ना कल ली ना आज साइकोल जी की बुक हितंदर सर्प्राइज है बहुत जल आने वाली है और इतनी नोमिनल आएगी हर बच्चे की पहुंश तक आएगी मतलब बस मेरा टारगेट है ना आप लोग ना दिल से उस बुक को स्पोर्ट करना मैं आप लोग उसे दिल से बस एक चीज चाहती हूँ एक चीज होती है और निंग मैंने उस बुक से ऐसा कुछ भी टारगेट नहीं है मतलब ना के बराबर ही है जो जिसको बोलते हैं बचना लेकिन मेरी एक बस ख्वाईश है कि मेरी बुक हर बच्चे के हाथ में जाए तो जितना प्रिंटिंग चार्ज लगा बहुत सस्ती वा ही है और बाई लिंग विल है हिंदी में भी और इंग्लिश में भी है कोई ऐसी बुक आपको नहीं मिलेगी जो हिंदी इंग्लिश में दोनों भाशाओं में हो और बहुत दिल से एफ़र्ट्स किये हुए है बस उमीद है वह बुक जैसे ही आया आप लोगों के स्टेटस प आपको दूंगी टेलीग्राम पर तो वह आप लोग जिरूर पोस्ट करें हुए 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 चेतन अभी पीजीटी बायो का बैच नहीं है आप पर क्लास की बात कर रहे हो मेरे पास दो दिन से नेट की बैच की क्लास आई पड़ी है मैंने वह आप पर डाली भी नही पर दो करके इतना ऐसा लग रहा है जैसे कुछ भी मत करो बस लेटे रहो ऐसा लग रहा है कि एस्ट होगा कि एस्ट्ट तो नौमबर दिसम्मर में हो जाएगा एस्ट्ट की क्या दिक्कत है बड़ मैं चाहती हूं एस्ट्ट से बहले और वकैंसी जाजानी चीए जिन बच्छे कब से बेट कर रहे हैं लेकिन हाँ प्याटी और टीजटी की तो आई जाएंगी कोवर्वेंट खुद टीजटी इंग्लिश और टीजटी इंग्लिश कवर हो जाएगा क्या फिटनस ग्राउंड बिल्कुल जो टीजटी इंग्लिश वाला बैच है ना वहर एक स्रेट के लिए यवन उसमें पिछली बार पांच मास्टर के बच्छे थे चार का फाइनल सेलेक्शन हुआ है यह ब बिल्कुल अलग इसे भी बना रखा है मैंने जैस महाकाल आप वो देख रहे हो कि आपका एस्टेट नहीं है लेकिन वो देखो न जो बच्छे इतने समय से वेट कर रहे हैं तो मुझे लगता आप तो जो भी आनी चाहिए एस्टेट से पहले सोनिय महरा कोमर्श जो एस्टेट का बैच है बेटा वो हिंदी में तो नहीं है अमें तब उसकी पीपिटी इंग्लिश में है लेकिन मैम ने explain bilingual किया है बट आपको जो ppt's मिलेंगी वो English के अंदर हैं बट explanation उसकी bilingual है क्या हो रहा यार इतनी वाद से क्यों हा रही है अब देखो आप लोग कहोगे मैम मारा reply नहीं करते हैं आप सब पता है कि question पूछ रहे हो कि vacancy आएंगी vacancy कप आएंगी इसके उपर मैं video बना चुकी हूँ आप उस video के साथ जाएंग estrit बटा 7 year है 7 year ही है estrit comment मार देने कौन सी मार देने यहां तो ने लिए अरे कोई भी सिखते है ज़ा निच्चे रखने हैं हाँ अरे यार तुम्हें और नीद आ जाईगी मरको देखके आँ RPSC grade 1 की त्यारी कैसे करें हर एक सब्जेक के टीचर ने specific RPSC grade 1 के उपर आपका बना रखा है strategy और hopes हो अप दीपक सर की तब ए ठीक हो गई है तो आपको paper 1 शायद बहुत जल्द देखने को मिल जाएगा सरसे final बात करके paper 1 की पूरी-पूरी help होगी आपको अरे यार यार ये क्या हो रहा है तुम कहोगे यार ये आज देखो मेरे साथ ऐसा हो रखा है मतलब मैं मेरे को बोलू तो मेरे को बोलना अच्छा नहीं लग रहा मैं पढ़ाऊं तो मेरे को मतलब बोड के पास खड़े होना अच्छा नहीं लग रहा दो दिन से ऐसा हो रखा है तब ही दो दिन से कोई video नहीं आ रही है और मेरा बहुत जी कुड़ता है डाल दूं क्या study journey with you as you wish बच्चे as you wish is my pleasure यदि आप मेरे लिए देखो मतलब मैं नहीं कहूंगी बट यदि कोई बच्चा खुछ से कुछ positive बोलना चाहता है तो ये तो मेरे लिए pleasure की बात है इसमें पुशने की जुरुवत ही नहीं है कि के विएस की खबर है जुलाई में के विएस के जुलाई में आएंगे ठीक है ना रोमी आइटिंक के दो सब्जेक्ट होने चीए मैंने ना पूरा नोटिफिकेशन बताया था मैं मैं आप exercise आजकर ज्यादा ही करने लगे शायद हाँ मुझे ऐसा भी लग रहा है मैंने ना कुछ दिन तो खूब दबा के सुबह शाम पांगलों की तरह exercise करी और वो भी मरे को नुक्सान ही दे रही है सारे बच्चे कहते थे मैं इतनी exercise कैसे कर रहे हुआ शायद ये ज्य दलीता मुझे शोख है नहीं पेल नहीं करती मतलब मुर को अच्छा लगता है मुझे लगाने का बोहत ज्यादा क्रेज है अब कहा लगा हूआ अज तो नहीं लगा हूआ सुबह लगा है थोड़ा सा आस तो मैं जैसी सुबह थी वैसी की बैसी बढ़ी हूं बाल तक नहीं नो फॉर्मलेटी अटाल पता नहीं आप लोगों से ना एक कनेक्टिविटी सी हो गई है मतलब जो मेरे आज मैं पढ़ाने नहीं आपको पता आज मैंना सिरफ मन की बाते करने आई हूं आज हम करेंगे मन की बाते मेरा मूड बहुत ज्यादा सेड़ सेड़ सा है तो बस मैं मैं तो जस्ट मन की बाते करने हूं अपने आपको फ्रेश करने के आज किसी टाइप की पढ़ाई किताबें ये क्या बोलते है यार पढ़ाई किताबें वीडियो कोर्स मैं कोई बातें नहीं करना चाहती है आज किसी भी प्रकार के बैच की कोर्स की पढ़ाई की नो नो मुझे एक परसें भी फील नी होता कि आप लोग दूसरे हो मैं अब जस लाइक द फैमली जसे एवन मैं यदि मेरी मम्मी इस वीडियो को देख रही होगी शायद देख लेती है कई बार तो मम्मी बलते तु कैसे बच्चों के सामने आजाती है तो इतने गंदे बाल लग रहे कोई दूसरे हैं मैं मुझे लगता है यूपाइज अर जिस पार्ट ओव मैं फैमली और नो फोर्मेलिटी विद्धा फैमली तो वाई फोर्मल विद्यू आइस सो नो फोर्मेलिटी एट ओल मतला अच्छा लग रहा देखो मुझे मतला इतनी सैड सैड सी थी मैं सारे दिन से अब कितना बढ़िया लग रहा मुझे तुमसे बात करके हाँ और बताओ भई नई एस्टेट से पहले ही वकैंसीज आने की उमीद है भई बस तुम्हारे यही कोशन है इंगली स्क्रीणिंग वाइटस अप क्या क्या बूल रही हूँ मैं है हलो अजीत नमस्ते मैं बढ़िया हूँ अजीत यह बता दो अजीत भई हमारा हरियाना का स्टूडेंट है हमारे उफ्लाइन बैच का और यह सारे पेपर पास कर चुका बड़ा होनार बच्शा हाई है और यह यूपी सुपर टेटर क में टीचर लगा हुआ है पास करके और यह हरियाना का कहते हो हर्याना की उपी में टीचर लग रहे हैं यह लग रहा भई और अर्याना का ही है ठीक है अपरत यह जा था अजीट एक दिन अजीट की गाइड़न्स करवाएंगे आप लोग की नियम गोर्वेंट जोब की त्यारी करो 2022 में तो बहुत सारी वकिंसी है और कल वेट मत करना कल हम संड़े चिचट बिलकुल भी नहीं करेंगे चोंकि आज यह संड़े चिचट ही हो रही है कहीं सोचो कल फिर 9 बज़े संड़े चिचट होगी कल हम सिरफ पढ़ाई करेंगे सिर्फ प एस्ट तो जून मतलब 9 बर दिसंबर में होता है आप अच्छा मैं माप अपनी स्टडी के बारे में बताओ उसके बाद क्या क्या गोर्वन जोग की त्यारी क्या रहा मेरी कहानी जस मैं काल यदी में शुरू कर दूंगी चलो मैं मेरी कहानी बता देती हूं आज आप लोग हिए किया है मतल ऐम में इंग्लिश किया है फिर मैंने बीक यह था 2009-2010-2008 में तो था चंड फैस था जाड़ाइश ह। जनौट को और दो हजार शर्ट कर देता है जर्क ह। जब मेरी शादी हुई चलो आज यही बात बता देते हूं आप लोगों के बहुत सारे questions रहते हैं डाउट से रहते हैं तो यही clear कर लेते हैं जब मेरी शादी हुई 2010 में देन क्रेश था उस टाइम होता ही यह गोर्वन जोब का क्रेश उस टाइम 2011 में पहली बार एस्ट का एक्जाम हुआ था जस्ट फर्स टाइम एस्ट का एक्जाम हुआ था माई हजबन इस आपको मेरी जोब जरनी बता देती हूं त्यारी कैसे करी वह बता देती हूं शायद सबको मोटिवेशन मिलेगा की बच्चे उने के बाद पढ़ाई नहीं होती इसा कुछ भी नहीं होता है फीर हम दोनों ने 2011 में exam दिया मैंने और मेरे husband ने मेरे husband ने PZT Maths दिया था मैंने TGT SSD दिया था और PZT English दिया था और वो हमारा first Adam था बट बहुत intelligent है मेरे husband हम दोनों मतलब पढ़ लेते थे ठीक है तो पढ़ते थे पढ़ लेते थे मिलके यह कुछ बता देते थे मुझे कुछ मैं थोड़ा बहुत बता देती थी तो इस तरीके से हमने मतलब पढ़ाई करी तो first Adam में इनका टीजीटी वाला क्लियर नहीं हुआ था पीजीटी मैस क्लियर हुआ था मेरा टीजीटी एसस्टी first Adam में clear हो गया था लेकिन मेरा पीजीटी इंगलिश एक नंबर से रहा गया था आई हव गोट टीनाइन एंड टाइम पीजीटी इंगलिश दोहजार ग्यारा जब फास्ट एस्टेट का एक्जाम हुआ था और उसी के बाद यह पहले भी गॉर्वन जो पाइक बहुत क्रेश होता ना कि भाई उस सरकारी नोकली लगनी चीए लाइक वह वली फिलिंग थी तो उस त्राइम महमें बहुत ज़्यादा क्रेश था गोर्वन जोब तो यह कहते कि चला मेरी तो लगी अब तेरा नंबर है और तुझे गॉर्वन जोब पर लगनी है व सबको यह था कि निशा आप तू बाकी है और तेरी जोब लगनी चाहिए तो भाई मेरे बेटा हो गया फिर थोड़ा सा वो पढ़ाई से फ्लो थोड़े दिन के लिए चूट गया बट स्रिल मैं पढ़ती रहती थी मुझे पढ़ना बहुत ज़दा पसंद था और फिर आया गोट स्लेक्टिड इन केविस इन 2013 और 14 जो लास्ट में एक्टुबर में एक्जाम हुआ था टीजिटी इंग्लिश ठीक है टीजिटी इंग्लिश में मेरा केविस में सब कुछ फाइनलाइज हो गया था यू नो कहते हैं कुदरत या भगवान कुछ और हाँ 2012 की बात है पा सब्सक्राइब मेरी मेरी कहानी सब ने बता रही हूं में कुछ कुछ होता है मतलब नेगिटीव पॉजिटीव आपके साथ चलता रहता है और भगवान जो करता नों बहुत अच्छे के लिए गड़ता है ठीक है तो बहुत हो एक मिनट रुको ठीक है मैं आपको आज मेरी कहानी ही बताती हूं बैठके कहीं तसली से रुको एक मिनट आज आपने मेरी जीवन स्टोरी पूछ ली तो बता देती हूं चलो यहां बैठते हैं हां चलो यूणो और जो के बीएस का इंट्रव्य हां सुन लो सुन लो चलो आज मेरी राम कहानी सुन लो तो है मेरे को कि तना अच्छा लग रहा है मेरे को लगी ना विमार थी और वहाना जो थेंक्यू थेंक्यू मेरी वैसे सीट इस्टेट सब का बहुत सेलेक्शन हुए मैं आज आपको मेरी विटा देती हूँ की कैसे मेरी शुरू हुई आज मैं आपको पूरी कहानी ही बता रही हूं माइ लाइफ स्टोरी मेरे मू मेरी जुबानी ठीक है फिर यूना वट हैपन्ड और यूवी का इंट्रव्य मेरी लाइफ का सब से बच इंट्रव्य था टि उन्हें कहा था एक ही लाइन में खुद को डिफाइड करना I said I am the best and I am the first ठीक है तो they got surprised यह तो बहुत आरी बाते मैं इंटर्व ली वीडियो में बता भी रखी है then उन्होंने डेमो के लिए बोला तो मैंने मोडाल सोला चेप्टर पढ़ाया था but this is the major point I said कि वहाँ पर वही चार बंदे थे तो मैंने ऐसा नहीं ट्रीट किया मैंने सरफ यह बोला कि I think sir may I concern you as my students तो भूं हसने लगे मेरे तरफ देखने लगे कि यार यह कैसी लड़की है हमें student बना रही है इंट्रीव वाले चार बंदों को बट मैंने फ्रेंक्ली बोला किस तरह यहां कोई क्लास तो है नी तो I just want to assume you guys as my students guys नहीं बोला था स्ट्राइं मैंने I just want to assume you as my students तो उन्होंने कहा sure ma'am you can तो मैंने से इतना फ्लैट होगे तो चलो वह सारी कहानी छोड़ो मैं आपको जीवन की दुखती कहानी बताती हूं कि क्या लाइफ में हो सकता है और किस तरीके से आप मतलब कामियाब हो सकते हो like जो भी है ठीक है भी जैसे अलग रहते थे थे याहला मतलब मतलब मैरी सिस्ट्रलों उनकी मेरी वगरा हो रकिया वह वी टीचर है ठीक है तो मेरी सास को बहुत बिमार रहती थी थी वहसार थी थे थी थी 2013 वाले स्पॉट पर बट आब हमारे मन में दूवीधा चल रही थी सबसे वड़ी प् तो बहार जाके मेरेट पार रहेगी कैसे अब मेरे हस्बेंट गोर्वेंट जोग पे हर्याना में तो वो तो अपनी जोग लिव नहीं कर सकते मेरी मम्मी मेरे साथ नहीं रह सकती क्योंकि मेरे पापा फिर रखे ले रह जाते और मेरी मदरीन लोग बिमार है उनको छोड़ दे तो आप अपने घर को देख़ो आप यह मत देखा करो यहां मुझे भरनी है ऐसा कुछ नहीं होता कि हर नोक्री आपको भर नियुक्त को अपर कर सकते फिर मैंने सोचा यार छोड मतलब यह कहते कि अब अब छोड़ों की सुच्वेशन आती है कहते चल तू अकेली अर्जस्ट कैसे रहेगी फिर काव्या का क्या हो गया न्यूबॉर्न बेबी का क्या होगा तो मतलब यह सब चीजे फिर दूसरी चीज होती है पैसा आपको पता स घरवी जैसे बच्चे आते थे थोड़े वह तो उसी एकेडवी से आजाते थे कभी कुछ कभी कुछ तो मैं कुल मिला के इतना अर्ण कर लेती ती जितना एक गवर्वेंट टीचर अर्ण करता है तो यह कहते यार तू घर की घर में है तू आज भी उतना ही पैसा कमारी है सकती है ठीक है और मम्मी को कौन समालेगा और मतलब फिर हमारी जंदगी क्या हुई और वही हमारी शादी दो तीन साल हुए थे कोई ज्यादा बुड़े हम हुए नहीं थी साड़े दीन साल हुए थे तो मतलब हमें यह था कि we just want to live together हमें वह चीज़े पसंद दिया पती कही कि और में और पत नी गयान और पैसे के चकर में नोख्री के चकर में चकर में इस बात के उपर जो सबसे भयांकर हएँट हुआ मेरी सास को हाना मेरी साग नी बढoss को मुझे मुझे नी बदा कैसे क्या हुआ बिल्कुल सही रहते थे वो एक दिन ऋंबlagen हो गें चीघ हाट अ और जब उनको हाट अटेक आ गया तो कहानी बिल्कुल पानी की तरह क्लियर थी कि अब तो मैं एक पल के लिए भी मेरी सास को छोड़ के घर से निकल ही नहीं सकती थी सो दिल पे पत्थर रके मैंने का चोड़ कि मैं ओढ आपने घर और मैंने मैं अपने घर रहना और मैंने युनिवस्टी से विनायका विनायका से एंफिल की डिग्री वनवाई मतलब ऐसे ही कहने का मतलब मैंने अपने एंफिल को भी बीच में डॉप कर दिया था कि मैं घर से दूर नहीं रह सकती कि यस आई गोट स्लेक्टेन के भी कोई मुझे ताने नहीं मारेगा अब मेरे घर में कि तेरी सरकारी नोकरी नहीं लगी भाई डिसीजन अब फैमली का है पती का है सास का है और दिस इस दा टाइम मेरी लाइफ का टर्निंग पॉइंट मैं बताती हूं आप लोगो को आर्यों इंज्वाइं दा स्टोरी पहले यह बताओ कि आपको अच्छा लग रहा है या पक रहे हो अब अच्छा लग रहा है तो फिर मैं आगे शेयर करूं कि अचीवर अकेडमी कैसे स्टार्ट हुई हम ओनलाइन कैसे आए अपना एप कैसे बना अच्छा लग रहा है पह सबसे पहले आपने नोट किया हो जो बिम्रे बच्चे ओफ लाइन बैच के ऊंलाइन बैच के मैं सबसे पहले बुद्धी का चप्टर पढ़ाती हूँ पढ़ाती हूँ ना बुद्धी हुआ कि उन्होंने का हमें तो साइकोलजी चाहिए अब भाईया साइकोलजी मेरे को आती नहीं थी लेकिन मैंने अपने एक्जाम के लिए पढ़ी थी और मुझे ये था कि मुझे ये था कि कि साइकोलजी आती तो नहीं लेकिन भाई पढ़ाना तो आता है ना कोई बात निश्या तू ऐसा कर बुद्धी का चप्टर तयार कर उनको डेमो देया और मैंने उनको डेमो दिया और वो फ्लैट होगे कि यार क्या पढ़ाती है रड़की और पूरी अकेड कि में 1100 सो बच्चों ने ओफ-लाइडमीशन लिया था एक बात बोलते थे कि मैं हम आपकी वजह से अडमीशन ले रहे हैं में हम आपकी वैसे अडमीशन ले रहें तो टच वूड मेरा एक पानी पत में बहुत अच्छा नाम हो गया था लाइक अब हुआ क्या मैं आपको ब बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि हमें नीशा मैंट संभने सी पढ़ना तो उन बच्चों से आप लोग जानते होगे अपनी हिस्ट्री वाली सीमा मैम को वहां परुस आकेड्मी के एस्टेट में हिस्ट्री वाली सीमा मैम भी पढ़ते थे और एक मंता होती है वो अब गोर्वेंट जोब में लग चुकी है मैं मैंने भी आप से साइकोलजी पड़ी है विद्धुलकेडमी में अरे अच्छा आप मेरे ओफलाइं स्टुडेंट विजुड़े में क्या बात हां तो आप सीमा मैं को जानते होगे तो उनी बैच में एक लड़क करती हों भी मुझे नहीं पता यह तीन लड़किया मेरा ढूंडते ढूंडते मेरे घर आ गई कि मैम हमें तो हना आप से साइकोलजी पढ़नी है और किसी से नहीं पढ़नी तो जिन में से एक सीमा मैडम थी आपकी जो पीजीटी हिस्ट्री वाली मैम है तो वह कहते कि पीज कि मुझे अपनी सास की केर ही तो क्या मैं 24 गंटे पीजाश के पास तो नहीं बैठी रहती थी मतलब ममी के पास तो नहीं बैठती थी मैं साइड में तो बैठती थी थोड़ देर रेस्ट भी घर दिती तो मेरे दिमाग में यार एक घंटा क्यों ना में बच्चों को पढ़ बच्चों को एक घंटा ऊपर जैसे हमारे घर में ऊपर दो रूम बने हुए थे पुराने वाले घर में कि तुम हां पढ़ा लेना फिर मैंने का चल ठीक है और मैं हां भर देती हूं तो मम्मी का मतलब 15-20 दिन तक तो मैंने कोई हां नहीं भरी जब उनको ज्यादा परहेज लगी कोई बॉड निमेंने कहा ना मैंने कभी कोई बॉड नहीं क्या लगाया मेरे घर पर किसी भी प्रकार का कोई बॉड नहीं थी अ Meet मैं तो मैंने कहा कि कोई बात नी मैं पढ़ा लेती हूं एक घंटा ये कहते तू पढ़ा ले फिर मैंना एक दो घंटे के लिए पढ़ाने लगी आप यकीन मानो चार पांच बच्चे वैसे आये थे I don't know कैसे धीरे-धीरे-धीरे-धीरे देखते-देखते-देखते-देखते सो सो बच्चों की सिर्टेंग होने लगी इस रूम में सट्रेट की तैट्ट के लिए झबकि यकीनमानो मैंने एक सिंगल जिसको पतर परचा भी नहीं चपा आप दिगहा थी क्या से तो कहने का मतलब क्या है कि मेरे सारे सब्ज़क्ट तच्वूड थे मतलब मुझे किसी टीचर टीम की जुरुत नहीं थी मैं अकेली ही पढ़ाती थी मैंने कोई टीचर पॉइंट नहीं करा मैं बच्चों से साब बोल ती कि मैं अकेली पढ़ाती हूं और पूरी दम लगा के लेती थी कोई फीस में कॉंप्रोमाइज नहीं था केडिमी में इतनी फीस नहीं थी और मैं घर पे लेती थी कोई मेरे घर में ऊपर कमरे में मतलब नीचे एसी था उपर कमरे में कोई एसी नहीं था पट टच वूर भगवान की मेहर है और सरस्वती की कृपा है कि मेरे पास कि तुम्हारा एक्जाम पास हो जाएगा तुम्हें तो 90 नमबर लेना मैं दिलवा दूंगी टेंशियन ना लो और मैं ऐसे करके पढ़ाती गई मेरा चोड़े से रूम पूरा पूरी वॉल होल की फ्लेक्स से भर गई थी बच्चों के इतने अच्छे रेजल्ट्स आने लगे पूरे पानिपत में हो गया था यार एस्टेट तो बस यही मैं पढ़ाती है फिर मेरी सास का पूरा रिकवरी वगएरा भी हो गया फिर अकेडमी वाले दुबारा कहते कि मैं आप आ जो अकेडमी में ही आ जो लेकिन उस बीच क्या है कि साइड बाइ साइड मेरी एक अकेड fine exam के लिए तो के अकेडमी वालों को कहीं ना कहीं मन में हो गया जैर निशा में में बच्छे तो नहीं ले री हमारे यहां से बच्चे मैम को दो बेकिन एक अक्छ इन दूब हो दो तो मैंने कहा उस अकेडमी में जो बच्चा कदम रखेगा ना मैं उस बच्चे का अपने घर पर अड्मीशन नहीं लूगी कुछ बच्चों को पता चलने लगा था मैं हम घर पढ़ाती है अरे मेरी भावी आपके आई थी तो लेकिन वह बच्चा गलती सो उस अकेडमी में आ अच्छा चलने लगी कि यकीन मानों मैं किसी दिन फोटो पोस्ट करूंगी कि मेरी अकेडमी का जो गेट होता था ना जैसे पूरा होल कमरा और होल कमरे के बहार जैसे एक गेट होता गेट जैसे यह पूरा होल कमरा लाइक गेट और गेट के बहार जैसे बरामदा होता ना म तो लाइक फिर मुझे लगा यार अब तो मुझे कोई टीचर लगाना ही पड़ेगा निश्या अकेले से पार नहीं पड़ती फिर यूनो वट मैंने पहला टीचर को नपॉइंट किया जो यह आपको मैंट्स पढ़ाते हैं राकेश सर यह उसी एकेडमी में मैंट्स के टीचर थे अब मेरी इतनी जान पहचान तो थी नहीं तो मैंने का सर ऐसा ऐसा है मेरे घर पे आप मैट्स पढ़ा दो अकेडमी वालों को कोई अब्जेक्शन ना हो तो तो सर कहते हैं मैं वहां तो मैं एक बज़े तक की जोब करता हूँ ना शाम को मैं आपके यह पढ़ाऊंगा म मैंने कोई वह सकते हैं कि मुझे सारे सब्जेक्ट आते हैं वह आपके आगे मैंने प्रस्तुत नहीं करें बात अलगे और बच्चो को भी कभी है नगला मतलब मैं बच्चों को यह बोलती थी कि तुम्हें एकेडमी में असी मिल रहा है और टीचर टीम मिल रही है फिर भी तुम यहां रहे हो तो फिर बच्चे कहते हैं मैं हमें आना यहीं आएंगे हम तो बस इस तरीके से ठीक है भई अब आता है 2015 वाला सल and 2015 I got selected in TZT English you know जो भरती जिस पे आस तक अकाल बंडार महाकाल चल रहा है ठीक है और तब वो सिनेरियो भी था कि मुझे जोब करनी है मुझे जोब करनी है लाइक और वो TZT English वाला and I have and TZT English जो मैंने आपको बता दिया था ष्क्रेच हो गया था मेरे एकजाम जो पेपर होता है मतलब यह चीस मैं आपको बार बार बदा रही हूं बच्चे बार बार बता रही हूं कि मेरे जो मार्च थे वो बहुत अच्छे Whose All the तो मैं इसी confidence से बढ़ाते हो कि यही question आएंगे experience है मतलब इस confidence I am not praising myself but I am telling you फीर क्या हुआ मैं आपको scene बता देती हूँ मुझे आज भी याद है कि मैं second row में last में बैठी थी और paper में question आया था कि या T20 World Cup कहां होगा तो मुझे लगा यार T20 World Cup इंडिया में तो होते नी भार होता होगा तो मैंने वो tick कर दिया तो वो लड़के जब paper देखो मैं तब इसको किसमत बोलते हैं इसको करम बोलते हैं क्या बोलते हैं मुझे नहीं बता मैं बहुत इवर इट में भी तो दो तिन लड़के साइड में बैटे थे वो कहते हैं कुलकत्ता में होए थे अब की बार तो T20 2015 में सिड्नी सुड्नी में का होए थे इतना असान कोशन पूछ लिया करेंट अफेर का मेरे दिमाग में सुई अटकी मैंने सोचा यार गोर्वन जोब में एक नमबर बहुत मैं ये बात क्यों बता रही हूँ आप लोग भूल के भी गलती मत करना स्क्रिनिंग के एक्जाम में भूल के भी मत करना तो मेरे को लगा यार टी टुवन टी वर्ल्ड कप तो यार एक नमबर तो बहुत माईने रखता है गोर्वन जोब में मैंने क्या किया देखो इसको बोलते हैं किसमत कि मैंने यूं मैं लाइन में आखिर में बैटी थी और मैडम ने न पहले बच्चे से पेपर लेना शुरू कर दिया था ठीक है पहले बच्चे से पेपर लेना शुरू कर दिया था और मैं आखिर में बैठी थी ठीक है आखिर में बैठी थी तो मैंने क्या किया फटा फट नाकुन से बी ओप्शन को काट की सी ओप्शन भर दिया कि यार एक नंबर बहुत माहिने रखता है जोग के अंदर और मेरे पीछे ग्रड़की बैटी थी मुझे आज भी इसका डाइलोग याद है उसने कहा अरे मैडम आपका पेपर इतना अच्छा हुआ है लेकिन मेरे से शर्त लगा आपका पेपर तो कैंसील हुएगा मुझे बड़ा गुस्सा था उस टाइम उस पे जो भी थी मुझे नी बता कि इतना बुरा सांस मारा उसने कि मैडम आपका पेपर तो ना जरूर कैंसील होके रहेगा और सेम तिंग हैपन जब रजल्ट आया स्क्रीणिंग का इंग्लिश हमने ओमर निकल वाली सब कुछ करा फिर हम पंचकुला पहुंच गए हमने केस डाल दिया क्योंकि जब जनरल की कट ओफ 108 पे थी मेरे 122-124 के राउंड नंबर थे तो जनरल की कट ओफ इतनी कम थी फिर मैंने कहा कि भाई बात यह है कि केस करते हैं फिर यह कहते हैं फिर वह हमें कुछ और बच्चे मिलें बिवानी वगएरा साइड के फिर वो हसके कहते हैं अरे माडम हापका तो एक पेपर दो है हमारे तो दोनों की दोनों पर स्क्रेच हो रहा है फिर हमने केस डाला और जब हमने केस डाला ना यूनो वाट हैपन वह वकील कहता कि क्या इंटलिज इंटलिजन नीए इंको इंस्ट्रेशन तो पढ़नी नी आई और फिर आता है टर्निंग पॉइंट फिर आता है यूटूब फिर भी मेरे को कोई मतलब पता क्या मेरे को कभी मतलब वह यह नहीं कि मैं कोई सब्लीमेशन कर रही हूं कि अंगूर ना मिले तो खटे हैं एक त तो मुझे confidence है कि yeah I am selected तो मेरे मन में वो नहीं है कि मेरी तो लगी ही नहीं ठीक है मेरी तो लगी ही नहीं सरकार cancel कर रही है भाई सरकार appoint नहीं कर वारी तो हम क्या करें तो मेरे मन में एक percent भी यह नहीं कि मुझे लगी नहीं मैं तो proud feel करती हूं कि मैं तो दो दो बार select हूं स तो मुझे उस चीज से कोई प्रोब्लम नहीं रही बट मेरे हस्बंड को एक क्या बोलते हैं खुज सरकारी है न तो इनको एक दिमाग में कीडा रहता था उस टाइम अब नहीं बिल्कुल भी उस टाइम कि नहीं जोब पे होना चीए गोर्वेंट पर होना चीए लेक्षरेड नो नो गुर्वेंट जोब इडों नीट क्यों कि मैं हमेशा इनसे बोल दी थी मैंने का मैं सरकारी से जादा कमारी हूं आप क्यो तेंशन लेते हो यह कहते है कि मुझे तरह जादा पैसे नहीं चाहिए मुझे शेंडर्ड मतलब यह चाहिए कि मैं भी लेक्षरेडर और कि मेरे को personally है न कभी भी morning में उठके नोकरी पे जाना और यह सब में इंटरस्ट नहीं रहा सब्लीमेशन नहीं उस टाइम मन में था था बिल्कुल था लेकिन मैं हमेशा यह देखती थी comparison कि मैं इतने ही पैसे कमारी हूँ इतने ही तब कमारी हूँ या दो तिन घंटे में कमारी हुआ पूरे दिन में कमाऊंगी तो मैं हमेशा ऐसे बोल के टाल देती थी इनके खुशी के लिए मेरे को था कि हाँ मैं जो पर लग जाऊं लाइक फिर क्या हुआ फिर एक दिन मैं ऐसे पढ़ा रही थी और I have a student तो उसने कहा 2018 की बात है ये 2018 में अब तो सर कभी भी नहीं कहते है अब तो सर कहते है कि रहन दे तू क्या करेगी नोगरी का यही बड़ी नहीं था कुछ भी नहीं था I'm not interested in YouTube and all these things मुझे कोई ज्यान नहीं था YouTube का कुछ भी नहीं है 2018 आता है और जब मैं अपना offline पढ़ा रही हूं और touchwood मेरा offline बढ़ता गया बढ़ता गया बढ़ता गया बढ़ता गया बढ़ता गया मैंने बहार room ले लिया और touchwood मतलब मेरे को government job से double triple पैसा मिलता था उस time महीने में तो मुझे कभी नहीं फील होता था कि मेरी नोकरी रह गई मेरा scratch हो गया सरकार भरती पूरी नहीं कर रही भाड़ में जाए मेरे सरकार मेरे रखो था भाई मैं बहुत अच्छा कमारी हूं मैं तो proud फील करती थी सिद्धी सी बात है मैं लाइक ऐसे ऐसे करते थे यह मतलब थोड़ा थोड़ा फीर क्या हुआ बट वैसे सटिस्फाइड थे और वैसे मेरे को टच्छ बूट स्पोर्ट करते थे तब ही तो मैं यहां तक बढ़ी हूं आपको पता है फीर 2018 आता है तो I have a student name is Harsha तो मैं ऐसे ही class में पढ़ा रही थ मैं आपने वीडियो डालो बहुत लोग आजकल यूटूब पे लेक्चेस बनाते हैं और यूटूब का बड़ा क्रेज आ गया 2008 अगी बात है फिर मैंने कहा कि नहीं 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 मेरा यूटूब पे 2008-2019 जो भी है फिर मैंने का चल उसने ना ऐसे ही मैंना psychology का वो पढ़ा र वीडियो बनाती हूं और उसने मेरी वडियो बनाई मतलब वीडियो नंबर वन जिसमें आप देखना मेरी पहले वीडियो इतनी पागलो वाली लग रही है मैं पागलो की तरह खड़गी खड़ी होके यह कह रही हूं हेलो एवरीवन मेरा मैं मैं नीशा शर्मा जबकि मैं मतलब ओफ लाइन बहुत अच्छा पढ़ा लेती थी बट ओनलाइन नहीं पढ़ाती थी मतलब तो मुझे बड़ा जीव लगा और स्टेल मुझे लगा कि यार एक बात हूं मेरी थविड बहुत अच्छी लग रही है मझे तुमसे बात करके इतनी नारी थी और मेरी कहानी म मनो विग्यान का इंडोडेक्शन देखना उस वीडियो का लिंक में इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में दूंगी लल्लू वाली वीडियो लग रही है बिल्कुल देख लेना उसको पागलों की तरह कभी टीशर्ट छेड रही हूं कभी कुछ ऐसे करके मैंने वो वीडियो देखना शुरू की मेरे किसी वीडियो पर कोई टैग नहीं है लोग कहते हैं कि टैग लगा दो थमनेल अच्छे लगा दो टाइटल लगा लो यह लगा लो भाई कुछ भी नहीं होता था मुझे कोई ज्यानी नहीं था यूचूब का कुछ भी नहीं बस मैंने तो दो चार जब पढ़ाती थी क्लास के बाद तो वहर्शा कहते थी लाओ मैंनम आपकी वीडियो बना के जाती हूं आज फिर 20 मिनट की तो इस तरीके से वो मेरी 10-20-20 मिनट की वीडियो बना देती थी और मैंने डालनी शिगू कर दी और आपस में जैसे फैमिली फ्रेंड्स और घर औ और कहीं शेयर नहीं करा और यू नो वाट हैपन आई डों नो मैंदा मेरी वीडियो अच्छी जाने लगी मैं बच्चों को पसंद आ रहा था कंटेंट की यूपी के बच्चे जूड़े बहुत सारे मेरे को स्टार्टिंग स्टूडेंट बहुत याद है रोशनी नाव शी नहीं कमेंट करा है तो मुझे बहुत अच्छा लगता था और वो बच्चे सारे की सारे टीचर लग चुके हैं जो मतलब स्टार्टिंग में मेरे यूटूब से जूड़े थे फिर फिर क्या हुआ बढ़ाती ही ठीक है कोई टाइटल नहीं थमने ली और मेरे दिमाग में कि तो ट्राइबॉड खरीद ले तो माइक खरीद ले मतलब मेरा बताने क्यों क्यों कि मेरे को यूटूब करना नहीं था मै था यूटूब करू繼續 डाल भी तो कभी नहीं सोचा कि मैं ट्राइब करीद लू में यूटूब कर republic कि नतावाईम well okay कभी कोपी पर बढ़ा रही हुआ मेरी शुरू की बढ़ा देखना अपने दूसरे वाले हाथ से कोपी पर ले फिर मैंने मही में चैनल शुरू किया फिर यून आ गया और जून का महीना भाई मेरे घर में कभी पढ़ने पढ़ाने का महीना नहीं होता क्योंकि मेरी sister-in-law आती मेरे छे बच्चे, sister-in-law and full June, 24 hours I am in kitchen, मामी ये बना दो तभी तो मैं कहते हूँ, I am best in cooking कि मामी ये बना दो, मामी ये बना दो you know what happened, पूरे जून में मैंने YouTube पर single video भी ने डाली फिर मैंने का छोड़े ने YouTube, जुलाई, अगर्स, सब यूँ चलेगे, मैंने YouTube पर कोई videos नहीं डाली, बस वो मही में चसके में दो चैर वीडियो डाली, कहने का मतब 2018 ऐसे ही चलेगा, मैंने YouTube पर कुछ नहीं किया फिर मुझे 2019 में फिर भड़क लगी यार YouTube पर काम करना चीए, कुछ तो वीडियो डाल, कुछ तो वीडियो डाल, और फिर मेरे मन में आया कि यस मुझे वीडियो डालनी चीए, बस मैं थोड़ी थोड़ी वीडियो डालने लगी, डालने लगी, डालने लगी और बच्चों पसंद आ गया, फिर you know what अपन, जो हरियाना जी के की marathon क्लास आई थी, तो मैं उफलाई नहीं पढ़ाती थी आपको बता, तो बच्चों ने कहा कि मैं एक टीचर ने दस घंटे क्लास दी है, और दस घंटे लगातर क्लास दी है, और आप ऐसा गरो, आप भी तो इतना अच्छा पढ़ाते है, आप दे दो यार, देखो तो सही, मैं देखा, यार, को समसे बंदे ने दस घंटे क्लास दी, ऐसा कैसे हो सकता है, फिर KTTT वाले सर ने मुझे अप्रोच किया, कि माम, इफ यू आर इंटरस्टेड आपका content मैंने देखा, आपका content बहुत अच्छा है, आप interested हो, तो आप भी क्लास दे सकते हो, बट शर्त ही है, कि आपको 10 घंटे वाला record तोड़ना होगा, फिर मेरे मन में आई, यार, पागल है, क्या कोई free में 10-10 घंटे ही क्लास देखता है, क्या मैं तो नहीं देखती, मिल ऐसे हो जाता ना, फिर मुझे लगा, चलो मेरे को थोड़ी publicity का था मन में, कि मेरी publicity हो, और मैंने उसके लिए सिंगल एक रुपया भी नी लिया, शायद बहुत सारे बच्चे जानते होंगे, मेरी 11 घंटे वाली मेरतन, है ना, नोलेस टीवी देखता उसे, शायद बहुत बच्चे उसी से जुड़े हैं, फिर क्या हुआ, and this is the class's turning point of my life, ठीक है, यूटूब पर में तब तक भी तना अच्छा काम नहीं करती थी, आपको पता है, बच्च बुड़ आई है, अल्वीड कमान और माई कंटेंड, तो सर ने का, मैं माप 11 घंटे क्लास दो, पहले तो मैंने मना कर दिया, फिर मैंने न मज़े मज़े में हाँ भर दी, मैंने का, ठीक है, मैं दे दूँगी class, और सर ने क्या किया, बैनर बैनर चपवा दिये, अब आया वो दिन क्लास वाला, और मुझे इतना गुस्सा आ रहा, कि फ्री में मैं 10 घंटे क्लास देने जा रही हूँ, फिर मेरे को सुडियो नी था, कुछ भी नी था, I am always mobile operator, ठीक है, फिर मुझे लगा यार मैं तो class दूँगी, सोनी पत के सुडियो में जाके वो class, हाँ, येलो सुट में बिल्कुल पूनम, तुम लोग वो सुट मुझे आता निया, बिल्कुल भी, मुझे बहुत पसंद है, पतली होंग दुबारा से वो सुट पहनूंगी, और उसमें फिर से एक बढ़िया वाली मेरतन लूंगी, इस state तक पतली हो जाओंगी, ठीक है, फिर क्या था, फिर मैर को लगा यार, commitment is commitment, और आप अपनी commitment तोड़ देते हो, तो you are not a person, फिर मैंने उस class को लिया, and you know guys, जो बच्चे पु ग्यारा घंटे की ग्लास ने मेरी लाइफ को चेंज कर दिया, और बहुत बच्चे जानने लगे, और उसमें से, उस साल एस्टिट के एक्जाम में, 30 में से, 28 questions मेरी ग्यारा घंटे की मेरतन से आये थे, ठीक है, आप पहली नजर में ही पसंद आ गए थे तब, थेंक यू सी लाइफ, then I got serious for YouTube, कि यार अच्छा है YouTube, नाम हो रहा है यहां से तो, और फिर धीरे-धीरे मैंने YouTube को, फिर भी मैंने YouTube को एक एकनोमिक वला, जो पैसे वला होता है, प्रोफेशन नहीं बनाया था, I am happy with my offline classes, मैं offline ही पढ़ाती थी, online तो बस, फिर थोड़ा-थोड़ा मैंने content डालना शुरू कर दिया, कूल मिला के मेरे YouTube की जरनी 2020 में शुरू हुई है, सही डंग से, ठीक है, फिर 2020 आ गया, और फिर मैं YouTube पे काम करने लगी धीरे-धीरे-धीरे-धीरे, आपको पता, एस्टेट में में मेरा हमेशा 100%, नहीं तो 90% result रहा है, और मेरा धीरे-धीरे नाम बन गया, एस्टेट में आपको पता है, और जब मेरा धीरे-धीरे नाम बन गया, एस्टेट में, तो still what happened, आपको पता है, लाइफ का baddest moment, I lost my father, मैं ज्यादा डिसकस नहीं करूंगी, मैं बहुत emotional हो जाती हूँ, and 2020 is the worst year of my life, और पापा मेरे चले गई, आपको पता है, और मेरा offline batch था, मतलब, like, offline batch जिसको बोलते है, स्टेट का, बहुत बड़ा batch था, बहुत, बहुत admissions हो चुके थे उस batch में, offline में, और पापा का एकदम से जाना, October में, और फिर मैंने उस batch को बंद करा, मैंने का, मुझे कोई पैसे नहीं चीहें, because I lost my father, मुझे कुछ नहीं चीहें से कुछ दिन पहले, मैंने offline batch अनाउंस, online batch भी अनाउंस कर दिया था, मज़े मज़े में, community में, मेरे पास कोई source नहीं था, और मैंने community में online batch अनाउंस कर दिया था, और जब मैंने online batch अनाउंस कर दिया था, community के अंदर, और पापा का जाना, 20 दिन तक मुझे नहीं पता, मैंन लोग की फीस मेरे पास सेफ है उसको बोलते हैं दग्रेस ओफ दगॉड ग्रेस ओफ माई फादर की वह स्रिट का बैच मेरी जंदी का टच्च वूड बैच था यूनो कोई टेकनोलिजी नहीं लोग हैते ना एप होता है यह होता है वह होता है एक्षन कुछ नहीं था और नही यूट्यूब पे पढ़ाना शुरू कर फिर मैंने ओफिशिली जो मेरा करियर की रूप में इसको चुना फिर मैं ओनलाइन यूट्यूब पे आ गई और ओनलाइन बैच मेरा बहुत स्टुडेंट्स ने अन्रोल किया टोप रजल्ट रहा पूरे हनियाना में आपको भी पत क्योंकि मेरे पुराने घर की गली में बहुत शोर होता था बच्चे बहुत कलेश करते थे गली में खेलते थे सारी दुनिया सोजाती थी मैं 11 वजे पागलों की तरह वीडियो रिकॉर्ड करती थी और तब जाके वेस्टेट का बैच मैंने कम्प्लीट किया था रिकॉर्ड मैं रोने लग जाती थी विडियो के बीच में और मेरे को कोई एडिटिंग नहीं आती थी कोई कट करना नहीं आता था तो इस तरीके से मैंने वो बैच दिया था और भगवान की दया से ग्रेस की दया से मेरा टच्च वूर्ड रजल्ट आया था बहुत सारे बच्चे हैं जो बच्चे कहते हैं माम डिलीट मत करना डिलीट मत करना वो उसी टाइम की वडियो हैं और मैं डिलीट नहीं करती फिर नया आगया सब कुछ फिर फिर मुझे जैसे एसरे खतम हुआ तो सबने मुझे सजस्ट किया कि माम की आप बन वालो ऐसे तो वर्टसब से आपकी यो तो सारी रिकॉर्ड हो जाएंगी ये हो जाएगा आपकी महनत खराब हो जाएगी फिर मेरे दिमाग में आया कि यार दिस इस दा गुड वे आई जस्ट वॉन्ट तो गो विद इस प्रोफेशनल हम भी थे उस बैच में हैं थैंक यू सो मच उस बैच के सारे बच्चे हा और आज तक यूनो जो मेरे वर्टसप पे बच्चे हैं मेरे वर्टसप पे अब कोई बच्चा नहीं है सिरफ उसी बैच के बच्चे ही मेरे वर्टसप पे हैं क्योंकि उनको वर्टसप के थू बैच दिया हुआ था तो आज तक उनी बच्चों का कॉंटेक्ट मेरे पास से सेव होगा उनका ही सेव है ठीक है और फिर यू नो वाट हैपन आपको पता ही है फिर हमारा एप बन गया चीवरकेडमी और फिर सारी वीडियो आप पे आगे धीरे-धीरे मैंने अपनी टीम को एक्सपेंड करा और फाइनली फाइनली इन 2021 और इस बीच फिर कोई गोर्वन ज कोचिंग और क्योंकि मेरी जंदिक देखो पैसा सबको चाहिए सीधी सी बात है प्रोफेशन सबका अलग अलग कोई विजनस कर रहा कोई कुछ कर रहा है तो मैंने इसे प्रोफेशन बनाया लेकिन इस शिद्दत से नहीं कि मुझे पैसा कमाना है इस शिद्दत से कि यदि म अपने नेट क्यों नहीं किया यार जब एक बंदा ओल्रेडी एक एक दो दो बार जोब में स्लेक्ट हो जाता तो मुझे कभी नेट का फील ही नहीं होता था अंदर से और मेरे हजबन का नेट क्लियर रही कहते हैं मैंने क्या कर लिया छोड़ना तो मतलब मैंने कभी internal interest भी दिया जबकि मेरे पास नेट की बच्चे आए हैं मैंने पढ़ाया है बट मैं साब बोलती हूं भाई मैंने नेट के एक्जाम नहीं दिया मेरा interest नहीं था नेट में कभी भी मेरा interest कुछ और था तो this is the life story फिर आपके सामने हैं फिर मैं YouTube के को लेके serious हो गई हूं और फिर मैंने एप बनवा लिया फिर मेरे husband कहते जब तुने इसको ऐसे career चून लिया आप तुझे जोब नहीं करने ना कभी मैंने का मतलब ही नहीं आप तो कोई मुझे appointment letter लिखके देना कि यह ले निशा पकड़ ल लग हैं मेरा ख्वाब लग है मुझे मैं मेरे को दुनिया भर की मदद करनी है तो सिरफ मैं 11 12 के बच्चों की मदद कर पाती अब मुझे इतनी दुनिया को जोब लगवाना है और touch wood master calendar के जुड़े वो जोब लगे D2 plus B के जुड़े वो जोब लगे यूपी के जुड़े जोब लगे एस तो हर एक बच्चे का ग्लियर हुआ और मतलब एक मन में सैटिस्फिक्शन होता रहा होता रहा होता रहा और देना इसलेक्ट इस इसा माई हॉल टाइम करियर और फिर भी देखो आज तक मैंने टाइटल टैग पर कभी भी धान नी दिया क्योंकि मेरे जंदगी इस बीश में थामने बनाने शिरू कर दिया तब मेरे थामने बनने लगे नहीं तो मैंने कभी नहीं सोचा ठीक है और इस डवे और दिस इस माई लाइफ स्रोरी और अब मैं आपके सामने ही हूँ जो भी हूँ 2022 ते आपके सामने हूँ आयम फुल टाइम अचीवस अकेडमी माई लाइफ माई हाट माई डेडिकेशन और इस बीच दो हजार बाइस में दो दो मिस अपने हुई सबसे पहले मेरी मदर इल्लो एक्सपार हो गए थे फरवरी के अंदर और फिर अक्टूबर में मेरे पापा मतलब दो हजार बीच द वर्स्ट एर ओफ आवर लाइफ ठीक है तो क्योंकि मदर इल्लो का भी बहुत स्कॉर्ट था बेशक वो बिमार रहते थे वो बहुत बिमार रहते थे उनके हार्ट का ओप्रेशन भी हुआ उनका किड्नी का भी हुआ उनकी डालाइस भी हुआ यू नो जैसे कुछ एक बच्चे ने एक दिन कमेंट किया था मदर सास की पर क्यों नहीं लगाई अपनी मम्मी की लगाई तो मैं बता दूं कि शायद मैंने अपनी सास में मूसे नहीं कहना चाहिए बट मैंने अपनी सास का बोखत किया दस साल पूरे 10 years of my married life मैं एक दिन भी कहीं can you imagine जिसको अपने हिंदुस्तान में बोलते हैं कहीं भार नह मैं जाती थी घर से क्योंकि मेरी मदर इनलों केले निहीं रह पाते थी रात को मैं कोई शादी नहीं करती थी क्योंकि मेरी मदर इनलों केले नहीं रह पाते थे उनको बहुत ज़्यदा प्रोबलम्स थी तो मैंने उनका बॉसवड किया बट वह अलग लाइफ थी कि She's not happy with the photos बन्दा चोबिस घंटे बिमार है तो फोटो शूट सोडी ना करवाएगा तो एक बंदे ने मुझे कमेंट किया था कि अपनी फोटो पोस्ट करते हैं विर्फ शूट्ट की क्यों नहीं शूट में तो अब भी जून में अगईगी तो मेरा जून फिर बिजी हो जाएगा जून में बन्दा कभी कभी आता है और बीन ये अच्छी भावी मुझे अपनी नंदो को बहुत सारा केर करना है तो जून में मैं मतलब अपनी फैमिली को देती हूं हमेशा उनके बच्चों को क्यों को बहुत ग्रेज है कि मामी बहुत अच्छे चीजे बना के खिलाईगी और मुझे बहुत अच्छा लगता है उनको खिलाना फिलाना कुछ कुछ बना के ठीक है शंकर राना के रहे हैं मैं आपकी शादी होगी पूरी रमायन गाली पूछ रहा सीता गोंती ठीक है आई है आई हैव टू किट्स अंशन गाव्या तो इस ओल अबाउट मैं लाइफ और इस ओल अपको मेरी वाइफ स्टोडी कैसी लगी और हाँ प्ली प्लीज प्लीज एक एक बच्छा यानक इस वीडियो पर कमेंट करना आज आपने दिल से इतनी स्टोरी पूछी है और वहने बताई है तो इस वीडियो को खतम होने के बाद ठीक है फिर मैंने समार्ट बोड फिर मेर सब्सक्राइब करके अपना प्यार इतना ही देना जितना इस चैनल को दिया है ठीक है और देखो अब सिफ मेरा एक ही एम है नरिंदर इस आल सुदेंट ऑफ डैट बैच पिजिटी का पॉलिटिकल साइंस नरिंदर मुझे याद है और इस आपने पूछा तो मैंने बता दी और होप सो अब प्लीज इस वीडियो पे न सच्ची वाला है जैसे मैंने सच्चे दिल से आपके पूछने से पूरी और यूनों मुझे ऐसा लगी नहीं नहीं को बखार आप लोग इस वीडियो पे न बिलकुल दिल से जो आपको वीडियो का पार्ट अच्छा लगा जो वीडियो का पार्ट अच्छा लगा और मैं कहते हूं हर चीज में ब्लैसिंग्स होती है बड़ों की जैसे सब कहते हैं तू अपना करियर कुरबान कर दिया तू यह नहीं क जितना हम अपने बड़ों को प्यार करते हैं जिन्दगी में भगवान देता है उस चीज को भगवान देता है और मैंने पेरेंट्स को अपनी मदरिलों को अपनी सुस्रालवरों को हमेशा बहुत इज़त रेस्पेक्ट दिया सब कुछ और इसका रजल्ट गॉड हमें सब्सक्राइब को थोड़ा थोड़ा चलो होई बावाई टेक केर और प्लीज मुझे आज तक नहीं का इस वीडियो के नीचे कमेंट जरूर करना और ना कमेंट करके यह बताना कि आपको वीडियो में सबसे अच्छा सेक्शन क्या लगा मेरी कौन सी चीज आपको अच्छी में तोड़ा लेट लटीफ हो सकती हो अपने काम में लेट रप्लाई दे सकती हूं बट यकीन मानिए आप लोग मुझसे जुड़े हैं जो मेरे पेड कोर्स में जुड़े हैं मैं कभी यह नहीं जोड़ते हैं पैसा है इंपॉर्टेंट है नो डाउट लेकिन मेरा मकसद हम अनलाइन अकेडमी एवर्टिंग इस ओनलाइन क्योंकि मैं सोचते हूं जो बच्चे मुझे जानते नहीं पहचानते नहीं वह इतना ट्रस्ट करते हैं और बच्चे बड़ी महनत से पैसे कमाते हैं आपको एक एक पैसे का वर्थ आपको मेरे कॉर्स में जो बच्चा है न पता देगा एक टीचर के लिए बच्चा यह बोलता ना मुझे टीचर पसंदी है दूसरे दिन में टीचर चेंज कर देती हूं मैंना मुझे 100% साटिस्फिक्शन चाहिए अपने स्टूरेंट का 100% चाहिए और मैं उसी चीज़ पर काम करती हूं और बहुत दिल से महनत करू मुझे जंदगी में अकेले आगे नहीं बढ़ सकता कोई बी इनसान तो आप लोगों का प्यार आप लोगों का स्पोर्ट कभी भी कोई ओफिशियल शेरिंग नहीं किया मैंने किसी भी तरीके से जो आज तक मेरे चैनल को मिलाना सिर्फ और सिर्फ मेरे स्टूरेंट्स की व पढ़ें जो पढ़ें वो सफल हो बस मेरा यही मेरी लाइफ की दमन्ना है यही ख्वाइश है इसी चीज़ पर मैं काम करूंगी और आपके माइंड में डाउट बिल्कुल ना रहें और आपको बेस्ट हमेशा गाइडलाइन मिलेगी ठीक है था हमारा सचूरेशन कितना केर हमने किया है और तबी बगवान श्याइट है जून में फिर से मेरा बिजी शायद हो सकता है जून में आपको classes का schedule इधर उधर तड़कता बढ़कता मिलेगा क्योंकि जून is a family type sister in lozana गूमने जाना यह वो सब जून में चलता है फिर पूरे साल सिरफ आपको class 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 चीक है जुड़ाइ टेक लब यू अल थैंक यू आल लिस्निंग माई स्टोरी सो केरफुली पता नहीं कहां से बास शिरुई और कहां आगी नहीं तो मेरे को नीन आ रही थी और मैं सोने वाली थी और भाई साड़े दस बजगे और बच्चे मेरी जान को खाएंगे मेरे को उनको दूदूद देना है ठीक है वाई टाडा भाई टेक केर प्लीज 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 इस वीडियो के नीचे कमेंट जुरूर करना कि आपको कौन सा सेक्षन अच्छल लगा है मैं इस वीडियो को सब भी कमेंट्स को पार्सनल पढने वाली हूँ so please please don't forget to comment bye bye